हाय फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हैं मेरा चैनल Befikre और आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि अगर आपको चाहिए Police Clearance Certificate, वो भी Kuwait से, तो कैसे मिल सकता है by using Sahel app. Yes, Sahel app से ही आप डाउनलोड कर सकते हैं Police Clearance Certificate. तो आज की वीडियो में हम लोग पूरा फ्रॉम स्टार्टिंग टू एंड आपको दिखाने वाले हैं कि किस तरीके से within a minute you can download the police clearance certificate. Yes, police clearance certificate होता क्या है? तो Police Clearance Certificate ये जो सर्टिफिकेट है वो इशू होता है good conduct for the person who is currently living in Kuwait और the person who has left the Kuwait, और it is also issue to the foreigners who has worked in Kuwait or lived in the Kuwait. And police clearance certificate in Kuwait is issued by a Department of Crime Evidence Kuwait or Ministry of Interior Affair. और तो Police Clearance Certificate उसे PCC भी कहते हैं और उसे कहते हैं क्राइम स्टेटस सर्टिफिकेट और good behaviour good conduct certificate जो Kuwait से आपको मिलता है वो कंफर्म करता है कि इंडिविजुअल जो भी है वो नॉन क्राइमल बैकग्राउंड का है within the border of Kuwait. So ये सारी मैंने ज्ञान दे दिया कि भाई ये जो Police Clearance Certificate क्या होता है, किस लिए काम आता है, क्या। अब चलते हैं Police Clearance Certificate कौन अप्लाई कर सकता है। वो लोग अप्लाई कर सकते हैं जो Kuwait में रहते हैं या रह चुके हैं, ठीक है। और बेसिकली Police Clearance Certificate चाहिए क्यों होता है? ये चाहिए होता है इमिग्रेशन के टाइम पे, जब आप किस अपनी कंट्री से किसी दूसरी कंट्री मूव करते हैं, या फिर आपकी लोकल कंपनी को चाहिए होता है, या फिर कभी-कभी किसी कंट्री की एम्बेसी भी रिक्वायर्ड कर मांगती है ये, तो उस टाइम पे आपको ये Police Clearance Certificate को अप्लाई करना पड़ता है। बात करते हैं स्टेप बाय स्टेप कि आप police clearance certificate within one minute by using Sahel app कैसे कर सकते हैं। पहले फर्स्ट स्टेप में आपको अपने Sahel app को लॉगिन करना है और अगर आपने लॉगिन नहीं कर रखा तो प्लीज ऐप स्टोर से जाके डाउनलोड कीजिए और उसको लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद जो सेकंड स्टेप है कि आप जाइए सर्विस टैब पे और वहां से बॉटम में जा, जाएंगे और सेकंड टैब में राइट तरफ पे क्लिक। मैंने यहाँ पे स्क्रीन एक लगा रखी है, उसमें सबसे आखिरी में एक डाउन में एक मैंने एरो करके बना रखा है, वहां पर आपको क्लिक करना है। एंड यस, जो ये ऐप है पूरा अरबिक में है, ये बिल्कुल इंग्लिश में नहीं है और इंग्लिश लैंग्वेज का कोई ऑप्शन भी नहीं है, इसीलिए इसको आपको अरबिक में ही यूज़ करना पड़ेगा। सो, आप इस वीडियो की मदद से आ, आप यूज़ कर सकते हैं और आराम से Police Clearance Certificate को डाउनलोड कर सकते हैं। अब के बाद थर्ड स्टेप ये है कि click on the bottom down of the menu of Ministry of Interior logo written as Kuwait Police as the bottom sixth logo. समझ आ गया आपको कि भाई उसके बाद आप जब नया पेज खुल जाएगा वहां पर आपको देखना है और जो सिक्स्थ लोगो है जो लिखा हुआ है Kuwait पुलिस, उस पर क्लिक करना है। और उसका भी यहाँ पर देख लीजिए, आपको यहाँ पर जो मैंने फ़ोटो लगा रखी है उसमें दिखा रखा है किस तरीके से आपको वो मिलेगा। तो उस चीज़ को, फ़ोटो को फॉलो करते रहिए, आप आराम से चीज़ें समझ जाएंगे। पॉइंट नंबर फोर पे click on the Ministry of Interior logo and then select the first option. It is called security service. Once you click the that, then the sub service will open. In that section, the first option, which is issuing of crime status certificate. तो इसको आपको फॉलो करना है। फोटो यहां पर दिख ही रही होगी, उस फोटो को फॉलो कीजिए और आप आराम से समझ जाएंगे कि क्या करना है। स्टेप नंबर फाइव में you need to select whether you want a police clearance certificate for inside Kuwait और अब्रॉड। और यहां पर दो ऑप्शन आएंगे। जो पहला ऑप्शन है वो है इनसाइड Kuwait और जो सेकंड ऑप्शन है वो ट्रैवलिंग अब्रॉड है। तो जैसे आपकी रिक्वायरमेंट है वैसे आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और इसका भी ऑप्शन आपने मैंने वीडियो यहाँ पे साइड में लगा रखी है, तो फोटोज देख के आपको समझ आ जाएगा। और मैंने साथ में इंग्लिश में भी लिखा है रेड कलर का, जिससे आप पढ़ सकते हैं कि क्या क्या ऑप्शन है। अगर आप सिलेक्ट करते हैं inside Kuwait, then it will ask for the purpose of PCC. Just write down the purpose of PCC and submit it, and then immediately you can download the PCC certificate. And if you are selecting traveling abroad, you need to select the country which is requesting the PCC and then submit it. Once you submit it, immediately from the app you can download the certificate. So बहुत ही जबरदस्त बात है। और एक चीज और, जो अब ये स्क्रीन दिख रही है, इस पे कंट्रीज के नाम लिखे हुए हैं और सारे कंट्रीज के नाम अरबिक में लिखे हुए हैं। तो ड्रॉप डाउन से आपको अपनी कंट्री सिलेक्ट करनी है। जैसे हमारी कंट्री इंडिया थी तो हमने उसमें इंडिया सिलेक्ट करी और उसके बाद जो नीचे जो बटन आ रहा है उसको क्लिक कर देना है, वो सबमिशन का बटन है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे नेक्स्ट स्क्रीन पे आपको आ जाएगा आपका सर्टिफिकेट। अब मैं आपको दिखाता हूं सैंपल सर्टिफिकेट कैसा होता है। वो सैंपल सर्टिफिकेट से आपको आइडिया हो जाएगा कि इस कैसी इंफॉर्मेशन होती है। और जो ये सर्टिफिकेट है ये सिक्स मंथ्स की वैलिडिटी का होता है। सिक्स मंथ्स के बाद ये एक्सपायर हो जाएगा, एक्सपायरी डेट मेंशन कर रखी होती है इस पे। आप इस ऐप के थ्रू डाउनलोड नहीं कर पा रहे अपना सर्टिफिकेट तो आप जा सकते हैं यहाँ के इनके ऑफिस, वो है crime evidence office at Dajeej location, वहाँ पर आप जा सकते हैं और उनको बोल सकते हैं कि भाई हम डाउनलोड नहीं कर पा रहे अपना सर्टिफिकेट। तो वो क्या करेंगे, आपका फिंगरप्रिंट लेंगे दोबारा से और फिंगरप्रिंट वो अपने सिस्टम में अपलोड कर देंगे। उसके बाद आप साहिल साहिल ऐप से डाउनलोड कर सकते हैं अपना सर्टिफिकेट। कई बार ऐसा भी होता है कि वहां पर आपको अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है, है उनसे मिलने के लिए, तो मेटा वेबसाइट है उसको आप यूज कर सकते हैं और उसे यूज करके अपना अपॉइंटमेंट भी बुक कर सकते हैं। और सेम थिंग आप साहिल ऐप से भी कर सकते हैं। साहिल ऐप अरबिक में है, तो अगर आपको अरबिक आती है तो आप वहां से ही बुकिंग कर सकते हैं अपना अपॉइंटमेंट और वहां जाके अपने इश्यूज को डिस्कस कर सकते हैं। सो, मैंने कोशिश की कि मैक्सिमम चीज़ें जो भी प्रॉब्लम आती है, जैसा भी जो भी कुछ हो सकता है इस PCC certificate निकाल के टाइम जो भी आ, हो सकता है, तो मैक्सिमम बताने की कोशिश की है। और होप करता हूं कि अब ये वीडियो देखने के बाद यू आर वेल प्रिपेयर्ड कि अगर आपको PCC certificate चाहिए Kuwait से तो आप बाय यूजिंग दिस ऐप आप आराम से डाउनलोड कर सकते हैं विद इन वन मिनट। सो ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ आप लोग कमेंट करके बताएं, और स्टिल कुछ पॉइंट अगर मेरे से रह गए हैं तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं और उस पर रिसर्च करके मैं आपको बताऊंगा। और अगर आप अपने हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ इंस्टाग्राम पे फॉलो करें और हमें लाइक करें और शेयर करें। अब ये वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं, बाय।